अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ Sehar तौसीफ़ और आज हम प्रिपरेशन करेंगे BT-406 की। ये हमारा सब्जेक्ट है research methodology and skill enhancement और हमारे पास ये फ़ाइल है जिसमें मिड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस शामिल हैं। मैं इनको थोड़ा इजी वर्ड्स में एक्सप्लेन करूँगी। सबसे फर्स्ट पे क्वेश्चन है two basic powers of research. इसमें रिसर्च की बेसिक पावर्स पूछी गई हैं। सबसे पहले कि पावर का मतलब क्या है। आ, किसी रिसर्च की पावर का मतलब है कि जो रिसर्चर है कितना इम्कान है कि वो सिग्निफिकेंट रिज़ल्ट जो है वो आ, हासिल कर पाता है या नहीं किसी सैंपल को स्टडी करके। तो दो बेसिक पावर्स होती हैं रिसर्च की, एक होती है एम्पिरिसिज्म होती है और रैशनलिज्म होती है। मतलब ये दोनों चीज़ें होनी चाहिए किसी रिसर्च में। एम्पिरिसिज्म का मतलब ये है कि आ, हम किसी ऐसे प्रॉब्लम को पे रिसर्च कर रहे हैं, उसका सोल्यूशन फाइंड आउट अगर करना चाह रहे हैं जो जिसको हम सेंसरी अपने सेंस ऑर्गन से एक्सपीरियंस कर सकते हैं, जैसा कि ऑब्ज़र्व कर सकते हैं या कोई भी ऐसा प्रॉब्लम है, तो अगर हम इसको कर सकते हैं, ऑब्ज़र्व कर सकते हैं और इसका हम सोल्यूशन फाइंड आउट कर रहे हैं और हम उसका रिज़ल्ट फाइंड आउट कर पाते हैं, तो ये एम्पिरिसिज्म कहलाती है रिसर्च की। और रैशनलिज्म का मतलब ये है कि कुछ ऐसे भी होते हैं प्रॉब्लम्स जो रैशनल होते हैं, उसको हम ऑब्ज़र्व नहीं कर पाते, उनके लिए हमें लॉजिकल एक्सप्लेनेशन देनी पड़ती है। तो उन जो प्रॉब्लम्स हैं उनका सलूशन भी अगर तो हम किसी रिसर्च से हासिल कर पाते हैं तो ये सेकंड पावर होती है रिसर्च की। तो दो पावर्स हैं, एम्पिरिसिज्म एंड रैशनलिज्म। अब रैशनलिज्म में जो है वो एक्सप्लेनेशन फॉर रेगुलरिटी, मतलब कि इसमें अब जो ऐसी लॉजिकल फैक्ट्स होते हैं या ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको हम ऑब्ज़र्व नहीं कर पाते, तो फिर उसके लिए हमें रेगुलरिटी के लिए उसको एक्सप्लेन करना पड़ता है और उसके लिए हमने कॉन्सिक्वेंशियल आर्गूमेंट्स देने होते हैं जो कि लॉजिकल भी होने चाहिए। उसके बाद सेकंड नंबर पे क्वेश्चन है सोर्स ऑफ कॉन्सेप्ट। हम कॉन्सेप्ट्स कहाँ से लेते हैं किसी रिसर्च को कंडक्ट करने के लिए, तो हम अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से ही हम जो है वो कॉन्सेप्ट्स लेते हैं। जैसे कि हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं कोई भी प्रॉब्लम जिसको हम समझते हैं कि इस पर रिसर्च कंडक्ट हो सकती है तो हम उसको उस कॉन्सेप्ट को ले लेते हैं। जैसा कि किसी चीज़ का मैस, स्पीड या किसी फैमिली को ही अगर हम स्टडी कर रहे हैं तो वो चीज़ें सब सोर्सेज हैं कॉन्सेप्ट के लिए। उसके अलावा फिर हम दूसरे डिसिप्लिन्स से भी जो है वो बोरो कर सकते हैं कॉन्सेप्ट्स। कहीं अपने इर्द गिर्द की बजाय हम पहले से कोई स्टडी अगर की हुई है तो उससे भी हम कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो ले सकते हैं। तो हम क्या करते हैं फिर we develop a specialized jargon, मतलब हम स्पेसिफिक डिफ़िकल्ट वर्ड्स चूज़ करते हैं, एक टर्मिनोलॉजी चूज़ करते हैं उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए जो कि आम लोगों के लिए की फ़हम में नहीं आती, उनको समझने के लिए, समझाने के लिए फिर हम रिसर्च कंडक्ट करते हैं। तो वो स्पेसिफिक जो टर्मिनोलॉजी होती है उसको जार्जन बोला जाता है।
नंबर थ्री पे क्वेश्चन है पर्पजिव सैम्पलिंग क्या होती है? पर्पजिव सैम्पलिंग का मतलब ये है कि रिसर्च कंडक्ट करने के लिए जो हम सैंपल लेते हैं जिससे हमें अपना पर्पज़ या अपना गोल हम अचीव कर लें, वो पर्पजिव सैम्पलिंग कहलाती है। ये दो तरह की होती है। अब इसको जो है वो मैं यहाँ पे रीड करती हूँ। Researchers lay down the criteria for the subjects, यानी वो क्या करते हैं, वो ख़ुद से एक क्राइटेरिया बना लेते हैं कि उन्होंने किन सब्जेक्ट्स को एज अ सैंपल लेना है। इसको हम जजमेंटल भी बोलते हैं रिसर्च को, सैम्पलिंग को। और इसके अलावा एक एक्सपर्ट ओपिनियन भी होता है। उसमें ये कहते हैं कि जो रिसर्चर होता है वो किसी एक्सपर्ट का ओपिनियन ले लेता है सैंपल को कलेक्ट करने में, सैंपल चूज़ करने के लिए। तो दो दोनों में ही जो है वो जजमेंट होती है, एक में रिसर्चर की अपनी और दूसरा फिर किसी एक्सपर्ट की। तो ये होती है पर्पजिव सैम्पलिंग। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है पार्टीज़ इन रिसर्च। कौन सी पार्टीज़ इन्वॉल्व होती हैं रिसर्च में? तो तीन पार्टीज़ होती हैं। नंबर वन तो रिसर्चर होता है जो खुद रिसर्च कर रहा है। नंबर टू पे स्पॉन्सरिंग क्लाइंट होता है। ये क्लाइंट कौन होता है? जो हमारी रिसर्च को सपोर्ट कर रहा होता है फाइनेंशियली भी, और उसके अलावा इन्वायरमेंट भी ऐसा हमें प्रोवाइड कर रहा होता है जिसमें हमने रिसर्च करनी होती है। वो कोई इंस्टीट्यूट हो सकता है, हमारी अपनी ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, या कोई फर्म हो सकती है, कोई कंपनी हो सकती है, वो फंड्स भी प्रोवाइड करते हैं हमें। तो ये कहलाते हैं स्पॉन्सरिंग क्लाइंट। उसके बाद आ जाते हैं रिस्पोंडेंट्स। तो रिस्पोंडेंट्स वो होते हैं जिन पे रिसर्च कंडक्ट की जाती है, जैसे कि वो एनिमल्स हो सकते हैं, ह्यूमन बींग्स हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं। उसके बाद है role of theory in science. ये क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा। थ्योरी के क्या क्या रोल्स हैं, यहाँ पे हम इनके पॉइंट्स बना सकते हैं। जैसे कि नंबर वन पे है theory as orientation. Orientation means कि ये हमें एक फ्रेमवर्क देती है, it gives framework. Phenomena may be studied in different ways. कोई भी फिनोमेना उसको डिफरेंट वेज में स्टडी किया जा सकता है, लेकिन जो थ्योरी है वो हमें एक फ्रेमवर्क देती है। Narrows the range of facts to be studied. उसके अलावा ये हमें क्या uh, करती है कि जो हमारा प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड बहुत सारे फैक्ट्स होते हैं, तो उन स्टडी फैक्ट्स को ज़रा नैरो कर देती है, उनमें से कुछ फैक्ट्स को आ, मतलब कि चूज़ कर लेती है, सेपरेट कर देती है जिनका ज़्यादा रिलेशन होता है हमारे प्रॉब्लम के साथ। तो इस तरह से ये हेल्प करती है ओरिएंटेशन में। जैसा कि यहाँ पे एक एग्जांपल दे सकें दे सकते हैं स्टडी ऑफ फुटबॉल। जैसा कि अगर हमने एक फुटबॉल पे है को स्टडी कर रहे हैं, हम उसकी स्ट्रेंथ को सपोज़ हम स्टडी कर रहे हैं, तो उसमें एक वेरिएबल तो ये भी है, उसका कलर भी है, जबकि उसके कलर का उसकी स्ट्रेंथ के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो ओरिएंटेशन में थ्योरी की जो ओरिएंटेशन होती है वो सेपरेट कर देती है उन सब फैक्ट्स को जिनका हमारे प्रॉब्लम के साथ डायरेक्ट रिलेशन नहीं होता। नंबर टू पे theory as conceptualization and classification. तो ये क्या करती है, प्रोवाइड्स कॉन्सेप्ट। थ्योरी जो बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनको क्लासीफाई कर देती है, मिक्सअप नहीं होने देती। जैसा कि एक ही प्रॉब्लम के से रिलेटेड बहुत सारे आ, होते हैं फैक्ट्स, तो कॉन्सेप्ट्स, तो उनकी ये क्लासिफिकेशन करती है। नंबर थ्री पे थ्योरी क्या करती है, ये समराइजिंग रोल भी प्ले करती है। समराइजिंग रोल यानी जो फैक्ट्स हैं उनको, नॉन फैक्ट्स को समराइज़ करना, उनकी एक समरी बना देना। उसमें फिर ये समरी जब बनती है थ्योरी, तो फिर थ्योरी बनाती है जब समरी को, तो फिर इसमें एक तो आ जाता है एम्पिरिकल जनरलाइजेशन करती है और दूसरा systems of relationship between the propositions, एक सिस्टम भी डेवलप करती है। तो प्रोपोजिशंस क्या चीज़ होती हैं? प्रोपोजिशंस जो होती हैं वो स्टेटमेंट होती हैं। ये यहाँ पे कुछ थोड़ा आ, लिखा नहीं गया है तो ये आप ऐड कर सकते हैं, वरना इतना भी काफ़ी है कि थ्योरी जो है वो समराइज़ करती है आ, आ, किसी भी नॉन फैक्ट्स को। तो ये दो पॉइंट्स इसमें ऐड कर सकते हैं, empirical generalization, number two systems of relationships between the propositions. अब प्रोपोजिशंस का ये स्टेटमेंट्स होती हैं जिनको हमने जज करना होता है कि वो ट्रू हैं या फॉल्स हैं। उसके बाद नंबर फोर पॉइंट है थ्योरी प्रिडिक्ट्स द फैक्ट्स, जिसको एक्स्ट्रापोलेशन बोलते हैं। अब बहुत सारे फैक्ट्स में से वो प्रोडिक्ट कर देती प्रिडिक्ट कर देती है कि ये वाले फैक्ट्स जो हैं ये हमारा रिजल्ट हो सकते हैं, हमारे क्वेश्चन का आंसर हो सकते हैं। इस तरह से ये प्रिडिक्ट भी करती है फैक्ट्स को। Theory points gaps in knowledge, मतलब कि थ्योरी जो है वो पॉइंट आउट करती है नॉलेज गैप्स को। इसका मतलब ये होता है कि कोई एक फैक्ट जिसको हम स्टडी कर रहे हैं, जिस पे हम कम का काम कर रहे हैं, जिस पे हम उस पर पहले भी बहुत सारा काम हुआ होता है, थ्योरीज बनी होती हैं, लेकिन इसके बावजूद वो कंप्लीट नॉलेज नहीं होता। नॉलेज में कुछ ना कुछ गैप होता है, कुछ चीज़ें मिसिंग होती हैं। तो थ्योरी उन चीज़ों को भी पॉइंट आउट करती है कि इस फैक्ट से रिलेटेड कौन सा नॉलेज गैप है और कौन सी चीज़ें जो मिसिंग हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है theoretical framework and its basic points. सबसे पहले थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क क्या चीज़ है? ये एक स्ट्रक्चर होता है जो थ्योरी को सपोर्ट करता है। मतलब हमने इस थ्योरी बनानी है तो उसके लिए एक फ्रेमवर्क या एक स्ट्रक्चर चाहिए। अब फ्रेमवर्क का पहले तो कुछ करेक्टरिस्टिक्स बताए हैं कि a good theoretical framework identifies and labels the important variables in the situation that are relevant to the problem identified. मतलब कि एक जो प्रॉब्लम आइडेंटिफाई हुआ है उससे रेलेवेंट सिचुएशंस या वेरिएबल्स जो भी हैं उनको आइडेंटिफाई करता है, जो एक अच्छा फ्रेमवर्क होता है। उसके बाद it logically describes the interconnection among these variables. अब जो वेरिएबल्स होते हैं उनके दरमियान में एक कनेक्शन भी होता है और ये जो थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क होता है ये इन कनेक्शंस को भी एक्सप्लेन करता है। वेरिएबल होता क्या है? वेरिएबल कोई भी पर्सन, प्लेस, थिंग या कोई भी फिनोमिना हो सकता है जिसको हम स्टडी कर रहे होते हैं या जिसको हम मेज़र करना चाह रहे होते हैं। तो थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क के लिए जो बेसिक स्टेप्स होते हैं कैसे बनाते हैं हम, तो उनमें सबसे पहले make an inventory of variables. Inventory का मतलब होता है लिस्ट।
हमारे पास फैक्ट से रिलेटेड जितने भी वेरिएबल्स हैं, सबसे पहले तो हमने उसकी एक लिस्ट बना लेनी होती है। उसके बाद फिर specify the direction of relationship. अब जो रिलेशनशिप हमने ढूंढा है उन वेरिएबल्स में, हमने उनकी डायरेक्शन शो करनी है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, या उनमें कोई आ, मतलब वेरिएबल एक दूसरे पे इफ़ेक्ट नहीं कर रहे, ये चीज़ भी हमने स्पेसिफाई करनी होती है। नंबर थ्री पे हम give a clear explanation of why we should expect the proposed relationship to exist. हम क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इन वेरिएबल्स के दरमियान ये रिलेशनशिप है, हमने उसको एक्सप्लेनेशन उसकी देनी होती है कि जो वेरिएबल वेरिएबल्स के दरमियान रिलेशनशिप हम शो कर रहे हैं उसकी रीज़न क्या है। उसके बाद फिर नंबर फोर पे हम make an inventory of propositions. Propositions जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, ये स्टेटमेंट्स uh, होती हैं किसी भी कॉन्सेप्ट के बारे में जिनको हमने जज करना होता है। ये ट्रू भी हो सकती हैं, फॉल्स भी हो सकती हैं, तो फिर हम उनकी एक इन्वेंट्री या लिस्ट बना लेते हैं। नंबर फाइव पे हम क्या करते हैं, arrange these propositions in a sequential order. हमने इन प्रोपोजिशंस को एक सीक्वेंस में जो है उसको अरेंज कर लेना होता है। और नंबर सिक्स पे जाती है schematic diagram of the theoretical model be given. जो थ्योरेटिकल मॉडल हमने दिया है उसकी हम एक स्कीमेटिक डायग्राम देंगे जो कि पिक्टोरियल नहीं होती बल्कि एक ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन होती है, जैसा कि लाइंस हो सकती हैं, फ्लोशीट डायग्राम हो सकती है। ये चीज़ें जो हैं ये पूरे उस फ्रेमवर्क को एक्सप्लेन करती हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, उसमें थ्री रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछी गई हैं पार्टिसिपेंट की। किसी भी रिसर्च में पार्टिसिपेट करने वाले जितने भी मेंबर्स होते हैं उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। सबसे पहले तो जो रिस्पोंडेंट होता है उसको लेके हमने कुछ ऐसी चीज़ों, कुछ गाइडलाइंस होती हैं उनको फॉलो करना होता है। सबसे पहले तो ये देखना है कि जो रिस्पोंडेंट्स हैं जिन पे रिसर्च कंडक्ट की जा रही है उनको कोई फ़िज़िकल हार्म नहीं होना चाहिए, कोई डिस्कम्फर्ट, पेन या कोई भी एम्बेरसमेंट का एलिमेंट नहीं आना चाहिए, या फिर loss of privacy of respondent, ये चीज़ नहीं आनी चाहिए। और फिर तीन गाइडलाइंस हैं जिनको हमने फॉलो करना है कंडक्ट करने के लिए रिसर्च। सबसे पहले एक्सप्लेन द स्टडी बेनिफिट्स, हमने जो रिस्पोंडेंट है उसको एक्सप्लेन कर देना है कि ये जो हम स्टडी कर रहे हैं उसके बेनिफिट्स क्या हैं। दूसरे नंबर पे हमने जो रिस्पोंडेंट है उसको उसके राइट्स और प्रोटेक्शंस भी बताने होते हैं कि वो किस पॉइंट पे हमसे क्या चीज़ जो है वो पूछ सकता है, क्या क्वेश्चन कर सकता है। और तीसरा हमने ऑब्टेन इन्फॉर्म्ड कंसेंट, हमने एक कंसेंट रिटन एग्रीमेंट उनसे ले लेना होता है जिसको हम इन्फॉर्म्ड कंसेंट बोलते हैं, जिसमें ये चीज़ लिखी होती है और साइन किया गया होता है उसको कि जो रिस्पोंडेंट है उसको वो सारी इन्फॉर्मेशन पहले दे दी गई थी उस रिसर्च से रिलेटेड।
क्वेश्चन नंबर एट है हमारा थ्योरेटिकल रिव्यू। ये क्या चीज़ होती है? ये असल में एक रिटन स्टेटमेंट होती है। It compares how different theories address an issue मतलब एक ही इशू पे अगर डिफरेंट थ्योरीज बनी हुई हैं तो उनका कंपैरिजन होता है। It evaluates different theories for the soundness of their assumptions, logical consistency and scope of explanation. अब ये जो थ्योरेटिकल रिव्यू होता है ये क्या करता है, एवेल्युएट करता है साउंडनेस ऑफ their assumptions, यानी जो डिफरेंट थ्योरीज हैं वो उनकी अजम्पशंस कितनी स्ट्रॉन्ग हैं, साउंडनेस मीन कितनी स्ट्रॉन्ग हैं, उनकी लॉजिकल कंसिस्टेंसी कितनी है, कितनी वो मुस्तकिल हैं, और उसके अलावा उनका स्कोप क्या है एक्सप्लेनेशन का। तो इसका रिव्यू का फ़ायदा ये होता है कि किसी एक जो इशू है जिस पे हम काम कर रहे हैं उस पर अगर डिफरेंट थ्योरीज पहले से बनी हुई हैं तो ये हमारे जो अजम्पशंस होती हैं उनको और स्ट्रॉन्ग करती है। तो रिसर्चर may integrate two theories form a hybrid. एक और काम भी कर सकता है रिसर्चर कि वो दो डिफरेंट थ्योरीज को मिला के एक हाइब्रिड भी बना सकता है सपोर्ट करने के लिए अपनी अजम्पशंस को। क्वेश्चन नंबर नाइन है रिलेशनशिप ऑफ वेरिएबल। तो रिलेशनशिप अमंग वेरिएबल्स क्या है? ये should be logical. Relationship among variables should be logical. एक लॉजिकल रिलेशनशिप होना चाहिए। होता ये है कि किसी एक इशू को के साथ काफ़ी सारे जो वेरिएबल्स होते हैं वो उसके साथ अटैच होते हैं, उसके उस पर इफ़ेक्ट कर रहे होते हैं, तो उनका आपस में एक रिलेशनशिप भी होता है। तो a statement concern with the theoretical relationship among variables is a proposition. अब प्रोपोजिशन की भी यहाँ पे डेफिनेशन आ गई है कि प्रोपोजिशन असल में क्या चीज़ है। uh, जो वेरिएबल्स के दरमियान रिलेशनशिप होता है उसको जब हम एक्सप्लेन करते हैं, उसकी एक स्टेटमेंट बनाते हैं, तो उस स्टेटमेंट को हम प्रोपोजिशन बोलते हैं। लेकिन यही बात की गई है कि वो स्टेटमेंट लॉजिकल होनी चाहिए, उनका रिलेशनशिप लॉजिकल होना चाहिए। If the relationship refers to an observable reality then the proposition may be testable and call it a hypothesis. कि अगर रिलेशनशिप जो है वो एक ऑब्जर्वेबल रियलिटी है, उसको ऑब्जर्व किया जा सकता है, तो फिर यही प्रोपोजिशन जो है ये टेस्टेबल हो जाएगी, इसको टेस्ट किया जा सकेगा इस स्टेटमेंट को, और फिर इसको हम हाइपोथेसिस कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है name the parties in research के ये हम क्वेश्चन पहले कर चुके हैं, कौन कौन से लोग इन्वॉल्व होते हैं रिसर्च में। उसके बाद आ जाता है <clears throat> exploratory and descriptive research. ये रिसर्च के दो टाइप्स हैं। एक्सप्लोरेटरी नाम से ही पता चल रहा है, एक्सप्लोर करना। जब हम इनिशियल रिसर्च होती है, जब हम कंडक्ट करते हैं इस रिसर्च को, तब तब जब हम किसी प्रॉब्लम को डायग्नोज करते हैं, ये एक्सप्लोरेटरी इनिशियल रिसर्च होती है, conducted to clarify and define the nature of a problem. इसमें हम कोई एक्सप्लोर कर सकते हैं न्यू टॉपिक स्पेसिफिकली, स्पेशली मतलब ये न्यू टॉपिक ही होता है, कोई न्यू प्रॉब्लम होता है। There could be a number of goals of exploratory research, और इसके बहुत सारे गोल्स होते हैं कि हम इस प्रॉब्लम को क्यों डायग्नोज कर रहे हैं, हम इस प्रॉब्लम पे क्यों काम कर रहे हैं। अब दूसरी टाइप है डिस्क्रिप्टिव। उसी प्रॉब्लम को लेके जब हम आगे काम करते हैं तो हम उस पर वर्क करते हैं, रिसर्च करते हैं, तो वो जो एक प्रॉपर एक स्ट्रक्चर हम फ्रेमवर्क अडॉप्ट करते हैं तो ये डिस्क्रिप्टिव रिसर्च कहलाती है। Research design to describe characteristic of a phenomena under study. हमने उस फिनोमेना को जिसको हम स्टडी करें उसके सारे करेक्टरिस्टिक्स को एक्सप्लेन करना है, तो ये डिस्क्रिप्टिव रिसर्च होती है और ये डायग्नोस्टिक एनालिसिस में हेल्प करती है। लास्ट पे हम डायग्नोज कर लेते हैं जो भी प्रॉब्लम है उसके सोल्यूशन को। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल। जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल वो होता है जो हमारे कंट्रोल में होता है, उसको हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। किसी भी साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट में जिस चीज़ को हम अपने कंट्रोल में रखते हैं वो डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है। लेकिन उस वेरिएबल की वजह से किसी दूसरे वेरिएबल पे इफ़ेक्ट आ रहा होता है, वो दूसरा वेरिएबल कहलाता है dependent variable. An independent variable is the variable that is changed or controlled in a scientific experiment to test the effects on the dependent variable. A dependent variable is the variable being tested and measured in a scientific experiment. The dependent variable is dependent on the independent variable. इसकी मैं एक छोटी सी एग्जांपल दूंगी। अगर हम बैक्टीरियल ग्रोथ को स्टडी कर रहे हैं और हम टेम्परेचर उसमें एक वेरिएबल रखते हैं, हम टेम्परेचर को ख़ुद लेबॉर्ट्री में कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है क्योंकि वो हमारे कंट्रोल में है। अब टेम्परेचर बढ़ाने या कम करने से बैक्टीरियल ग्रोथ पे इफ़ेक्ट आ रहा है, बैक्टीरियल ग्रोथ कम या ज़्यादा हो रही है, तो ये जो बैक्टीरियल ग्रोथ ये दूसरा वेरिएबल है जो कि डिपेंडेंट वेरिएबल है, इन दोनों में आपस में रिलेशन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है ये रिपीटेड है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है वैलिडेशन ऑफ एक्सपेरिमेंट। अब ये वैलिडेशन क्या चीज़ है? इसमें होता ये है कि जो कोई से दो फिनोमेनास होते हैं उनमें अगर तो कोई ना कोई रिलेशनशिप हो तो फिर इसको हम काज एंड इफ़ेक्ट रिलेशनशिप बोलते हैं दो डिफरेंट फिनोमेनास में। तो हम इस पर एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं, अगर cause and effect relationship show होता है तो फिर इसको हम वैलिडेशन बोलते हैं एक्सपेरिमेंट की। जैसे इसकी एग्जांपल हम इस तरह से ले सकते हैं कि सनराइज़ एंड फोटोसिंथेसिस ये दो डिफरेंट फिनोमेनाज हैं, लेकिन ये सनराइज़ से ही फोटोसिंथेसिस होती है, तो इस तरह से ये जो एक काज एंड इफ़ेक्ट रिलेशनशिप बनता है। तो जो वैलिडिटी होती है वो भी दो तरह की है, एक इंटरनल और एक्सटर्नल वैलिडिटी। तो इंटरनल वैलिडिटी होती है जब हम लेबोरेटरी में एक्सपेरिमेंटेशन कर रहे होते हैं तो उसमें जो बाकी काजेज़ या वेरिएबल्स होते हैं वो हमारे कंट्रोल में होते हैं, तो इस तरह से वैलिडिटी काफ़ी हाई होती है, वैलिड होते हैं हमारे एक्सपेरिमेंटेशंस और रिज़ल्ट्स। उसके बाद अगर एक्सटर्नल वैलिडिटी की बात करें तो जब हम फील्ड में काम कर रहे होते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं होती, तो इस तरह से फिर जो एक्सटर्नल वैलिडिटी होती है रिज़ल्ट्स की वो ज़्यादा श्योर नहीं होती। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है several ways to protect.
Confidentiality in research. अब जो रिसर्च जब हम कंडक्ट कर रहे हैं तो उसको कॉन्फिडेंशियल रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए? डिफरेंट चीज़ें हैं, यहाँ पे इनको पॉइंट्स में लिखा जा सकता है। सबसे पहले तो हमने पॉइंट है obtaining signed non disclosure document, यानी कि हमने एक साइंड रिटन स्टेटमेंट या डॉक्यूमेंट ले लेना है। जो भी पार्टीज़ या जो भी आ, लोग इन्वॉल्व हैं रिसर्च में उनसे एक रिटन डॉक्यूमेंट ले लेते हैं साइंड हुआ हुआ, जिसमें नॉन डिस्क्लोजर की शर्त रखी जाती है कि इसको डिस्क्लोज़ नहीं किया जाना चाहिए। Number two, restricting access to respondents identification. अब जो रिस्पोंडेंट्स हम यूज़ कर रहे हैं रिसर्च में उनकी आइडेंटिफिकेशन को भी हमने शो नहीं करना, उसको रेस्ट्रिक्ट करना है। दूसरे लोगों को ये नहीं पता होना चाहिए कि इसमें कौन लोग रिसर्च में यूज़ किए जा रहे हैं, इन्वॉल्व हैं। नंबर थ्री पॉइंट ये revealing respondent information only with written consent. अगर आपने रिस्पोंडेंट की इंफॉर्मेशन को रिवील करना है तो वो एक रिटन कंसेंट होना चाहिए, एक राज़ीनामा उनकी तरफ से होना चाहिए कि उनको इस पर कोई इतराज़ नहीं है। Number four, restricting access to data instruments where the respondent is identified. अब जहाँ पे रिस्पोंडेंट की शनाख्त को शो किया जा रहा है वहाँ पे हमने डाटा तक एक्सेस दूसरे लोगों की नहीं होनी चाहिए कि ये डाटा इंस्ट्रूमेंट क्या है और कैसे लिया गया ये डाटा, दूसरे लोगों की वहाँ तक जो है वो एक्सेस नहीं होनी चाहिए। और रिस्पोंडेंट की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि वो इस डाटा को डिस्क्लोज़ ना करे। Number five, non disclosure of data subsets. उसके बाद डाटा सबसेट्स, जब हमारे पास कुछ डाटा आ जाता है जिसको भी हमने फाइनलाइज नहीं किया होता तो उसको भी डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है एक्सटर्नल वैलिडिटी इन रिसर्च। ये पहले भी बात हुई है कि जब हम फील्ड में एक्सपेरिमेंटेशन कर रहे होते हैं तो वो जो वैलिडिटी होती है वो एक्सटर्नल वैलिडिटी कहलाती है। External validity is not sure, organizational और फील्ड सेटिंग्स में ऐसा होता है। Several confounding variables field several confounding variables का मतलब बहुत सारे उलझाने वाले वेरिएबल्स भी uh, होते हैं आउटडोर या फील्ड एक्सपेरिमेंटेशन में। तो field experiments have more external validity but less internal validity, मतलब उनकी एक्सटर्नल वैलिडिटी होती है लेकिन इंटरनल वैलिडिटी नहीं होती। First have lab experiments then test in the field setting. हमें मतलब वैलिडिटी को इन्हांस करने के लिए हमें पहले लैब एक्सपेरिमेंट्स करने चाहिए और उसके बाद फिर फील्ड सेटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है cross sectional and longitudinal studies. Cross sectional research सबसे पहले क्या चीज़ है? Observe at one point in time, यानी इसमें हम uh, एक ही वक्त में ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, बहुत सारे लोगों को भी कर सकते हैं, जैसे स्नैपशॉट स्टडी भी इसको बोलते हैं। जैसे किसी डिज़ीज़ के फैलाव को स्टडी करने के लिए हम ज़्यादा सारे लोगों को एक ही वक्त में अप्रोच कर सकते हैं, उन पर रिसर्च कर सकते हैं। ये होती है क्रॉस सेक्शनल रिसर्च। उसके बाद दूसरी टाइप है लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च। तो लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च बहुत लंबे अरसे के लिए की जाती है और इसको एग्जामिन किया जाता है मोर देन वन टाइम। इसकी टाइप्स होती हैं फिर, जैसे कि time series study, panel study, cohort study, ये इसकी टाइप्स हैं। तो ये जो लॉन्ग टर्म या लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च होती है, जैसे अगर आप किसी एक इंसान की लाइफ को स्टडी कर रहे हैं उसके बचपन से लेके और किसी एज तक उसको अगर आप स्टडी करें तो ये लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च है। इसकी एक बड़ी कॉमन एग्जांपल है 1970 में ब्रिटेन में एक स्टडी की गई थी जिसमें बहुत सारे लोगों को की लाइफ्स को स्टडी किया गया था। उनकी बर्थ से लेके 1970 तक उनकी जो जो चेंजेस आए या उनको स्टडी किया गया। ये कोहरट स्टडी की एक एग्जांपल है और इसमें फिर ये होता है कि लोग जो होते हैं वो एक से ज़्यादा लोग होते हैं और वो सेम एक्सपीरियंस को शेयर कर रहे होते हैं। Question number eighteen how to locate research report के अपने टॉपिक से रिलेटेड हमें अगर कुछ मटेरियल चाहिए, कोई रिसर्च रिपोर्ट चाहिए तो हम उसको कहाँ लोकेट कर सकते हैं, कैसे लोकेट कर सकते हैं। तो आर्टिकल्स होते हैं स्कॉलरली जर्नल्स में, वहाँ से हम ले सकते हैं। और उसके अलावा जो होते हैं और भी एकेडमिक फील्ड्स होती हैं वहाँ से भी हमें मटेरियल मिल सकता है, लेकिन locating the relevant articles is difficult. ये मुश्किल काम होता है इसमें जो हमें एब्स्ट्रैक्ट्स या इंडेक्सेस चाहिए होते हैं उनको ढूंढना मुश्किल होता है। तो फॉर स्कॉलरली लिटरेचर इनके लिए तो फिर हम क्या करते हैं कि हम रेफरेंस सेक्शन में जाते हैं लाइब्रेरी के, या फिर कंप्यूटर पे भी रेफरेंस सेक्शंस मौजूद होते हैं, तो वहाँ से हम रिसर्च रिपोर्ट जो है वो ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है applied criteria of sampling design. अब इसमें ये है कि हमने आ, क्या क्राइटेरिया रखते हैं कोई सैंपल लेने के लिए, कोई सैंपल चूज़ करने के लिए हम क्या क्राइटेरिया रखते हैं। तो selecting some of the elements in the population and draw conclusions about the total population. हमने यही काम करना होता है कि हम कुछ एलिमेंट्स को ले लेते हैं पॉपुलेशन से और फिर कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं, तो वो टोटल पॉपुलेशन के लिए होते हैं। अब जो population element is the subject on which measurement is being taken. अब वो जो एलिमेंट है वो सब्जेक्ट है जिस पे हम मेजरमेंट कर रहे हैं, has its advantages and disadvantages. कि जो सैम्पलिंग हम करते हैं, सैंपल लेते हैं, उसके एडवांटेजेस भी होते हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं, क्योंकि हम रैंडम सैम्पलिंग कर रहे होते हैं मोस्टली। तो उसके बाद selection of appropriate sampling design, हम फिर एक मतलब कि रखते हैं, क्राइटेरिया रखते हैं जिससे हम सैम्पलिंग डिज़ाइन जो है वो करते हैं और अपना सैंपल कलेक्ट करते हैं। उसके बाद है कम्युनिकेशन एनालिसिस इन रिसर्च। ये क्या चीज़ है? Analysis is a systematic quantitative approach to analysing the content और मीनिंग ऑफ कम्युनिकेटिव मैसेजेस। यानी कि अब कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन एनालिसिस क्या है कि जो एक डिस्क्रिप्टिव अप्रोच होती है, हमने जो कुछ काम किया होता है हम उसको डिस्क्राइब कर देते हैं, तो ये कम्युनिकेशन एनालिसिस कहलाता है। Content analysis is a descriptive approach to communication research and it and as as such it is used to describe communicative phenomena. मतलब कि जिस फिनोमिना को हमने स्टडी किया है उसके उसको एक वर्बल फॉर्म में या रिटन फॉर्म में हम उसको कम्युनिकेट करते हैं, तो ये कम्युनिकेशन एनालिसिस कहलाता है रिसर्च का। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty one, research confidential ways, ये हम कर चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क, सिक्स इसके फीचर्स हैं। uh, सबसे पहले हम देखेंगे थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क क्या चीज़ है। uh, एक ऐसा प्रॉब्लम जो कि अंडर स्टडी हो उसको पहले तो आइडेंटिफाई किया जाता है, फिर इसके बाद जो जो फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं उनमें हम रिलेशनशिप की एक लॉजिकल सेंस बनाते हैं। अब वो जो लॉजिकल सेंस होती है वो एक्चुअली थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क होता है। A theoretical framework is conceptual uh, model of how one uh, theorizes or makes logical sense of the relationships among several factors that have been identified as important to the problem under study. ये मेन डेफिनेशन है थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क की। और उसके बाद फिर इसमें ज़्यादा चीज़ें जो हैं उनको लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हमने कंपोनेंट्स उन्होंने पूछे हैं थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क के, जिनको हम शॉर्ट में पहले कर चुके हैं। तो यहाँ पे उसकी थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन है, जस्ट इन पॉइंट्स को लिख के इनको थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन किया जा सकता है। जिसमें number one, make an inventory of variables की हमने उनकी लिस्ट बनानी होती है और specify direction of the relationship, फिर हम उनकी डायरेक्शन को स्पेसिफाई करते हैं और फिर क्लियर क्लियर एक्सप्लेनेशन भी देते हैं कि हमने इनके दरमियान ये जो रिलेशनशिप बनाया है इसकी क्या रीज़न है। उसके बाद फिर आ जाता है नेक्स्ट के make an inventory of propositions, वो भी हमने एक लिस्ट ही बनानी होती है जो प्रोपोजिशंस होती हैं, जो रिटन स्टेटमेंट्स होती हैं उनकी। और उसके बाद फिर नंबर फाइव पे इन प्रोपोजिशंस को हमने एक सिक्वेंशियल ऑर्डर में अरेंज करना होता है ताकि वो uh, समझने के लिए इजी हो जाए। और उसके बाद फिर लास्ट पे स्कीमेटिक डायग्राम होती है जो कि हम हमने वर्क किया होता है उसकी। इन सबको जस्ट थोड़े थोड़े इजी वर्ड्स में लॉन्ग क्वेश्चन में इसको लिखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty three, difference between exploratory and descriptive research. अब ये एक्सप्लोरेटरी एंड डिस्क्रिप्टिव रिसर्च को पहले थोड़ा एक्सप्लेन किया गया है। अब यहाँ पे हम इसके गोल्स देखेंगे। गोल्स ऑफ एक्सप्लोरेटरी रिसर्च। अब इसका क्या मतलब आ, मकसद है, इसके गोल्स क्या हैं, तो वो हमने पॉइंट्स में लिखने हैं। सिक्स पॉइंट्स इसके दिए गए हैं। इसका मेन गोल है become familiar with the basic fact settings and concerns, कि हम जो भी रिसर्च कंडक्ट कर रहे हैं उसके बेसिक फैक्ट्स क्या हैं और उसकी क्या सेटिंग है, उस क्या कंसर्न्स हैं, हम क्यों वो कंडक्ट कर रहे हैं। Number two, develop well grounded picture of the situation. फिर हमने एक क्लियर सिचुएशन बना ली, पिक्चर बना लेनी होती है सिचुएशन की कि ये सिचुएशन है, इसमें हमें इन चीज़ों को ऑब्जर्व करना है। नंबर थ्री, फिर हम एक टेंटेटिव थ्योरीज भी डेवलप हो करते हैं जिसमें न्यू आइडियाज़ को जनरेट करते हैं और टेंटेटिव मीन जिसमें चेंजेस किए जा सकते हैं बाद में, तो न्यू आइडियाज़ को जनरेट करते हैं और कंजक्चर्स करते हैं और हाइपोथेसिस, ये सब कुछ जो है वो हम आ, इसका गोल है रिसर्च का, एक्सप्लोरेटरी रिसर्च का, जो इनिशियल रिसर्च होती है उसका। नंबर फोर पे determine the feasibility of conducting the study. इसमें हम ये भी डिटरमिन कर लेते हैं कि ये स्टडी कंडक्ट करना कितना ईजी है हमारे लिए, क्या ये इतना ज़्यादा टफ तो नहीं है। और दूसरा दूसरा फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जाता है कि इसको कंडक्ट करने में कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स तो हमें फेस नहीं करने पड़ेंगे। Formulate questions and refine issues for more systematic inquiry. And इसमें हम फिर जो है ना वो क्वेश्चंस बना लेते हैं और इश्यूज़ को भी थोड़ा रिफाइन कर लेते हैं ताकि हम सिस्टमेटिक इंक्वायरी कर सकें। और नंबर सिक्स पे फिर हम develop techniques and sense of direction for future research. फिर टेक्निक्स को भी हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि हमने किन टेक्निक्स को यूज़ करना है फ्यूचर रिसर्च के लिए। For exploratory research the researcher may use different sources for getting information. अब उसमें क्या क्या सोर्सेज हो सकते हैं, उसमें तीन चीज़ें हैं, एक्सपीरियंस सर्वेज होते हैं, सेकेंडरी डाटा एनालिसिस होता है, केस स्टडी होता है, नंबर फोर फोर चीज़ होती हैं और दूसरी फोर्थ पे आता है पायलट स्टडीज़। ये सोर्सेज हैं एक्सप्लोरेटरी रिसर्च के। तो ये जो एक्सपीरियंस सर्वे होता है ये researcher tries to contact individuals who are knowledgeable. सबसे पहले तो वो जिनके पास पहले ही उस इशू से रिलेटेड कुछ नॉलेज होता है, हम जो रिसर्चर्स होते हैं उनके साथ कॉन्टैक्ट करते हैं और उनसे कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो गैदर करते हैं। नंबर टू पे जो है आता है सेकेंडरी डाटा एनालिसिस। तो इसमें another economical and quick source of background information is secondary data analysis. It is preliminary review of data collected for another purpose to clarify issues in the early stages of the research effort. इसमें हम ये करते हैं कि अगर तो आ, हमारे पास डाटा किसी और रिसर्च में या किसी और स्टडी में कुछ डाटा हमारे इशू से रिलेटेड पहले से लिया गया हो तो हम उसी को भी यूज़ कर लेते हैं। और तीसरा है केस स्टडीज़। तो केस स्टडी में the purpose of case study is to obtain information from one or a few situations that are similar to the researchers problem situation. इसमें हम कुछ लोगों को इन्वॉल्व कर सकते हैं, केस स्टडी कर सकते हैं जिनका हमारी जो प्रॉब्लम है, रिसर्चर का जो प्रॉब्लम अंडर स्टडी है उससे रिलेटेड अगर उनके इश्यूज़ हैं तो उनको भी हम स्टडी कर सकते हैं। और फिर नंबर फोर पे पायलट स्टडी का भी बताया गया कि ये pilot study implies the some aspect of the research is done on a small scale. इसमें हम ये करते हैं कि थोड़े से जो एस्पेक्ट्स होते हैं उनको बहुत छोटे लेवल पे, ताकि वो जल्दी भी हो जाएं और, और हमारे वो फाइनेंशियली भी हमें हम पे ज़्यादा वो बर्डन ना करें, तो हम पायलट स्टडी भी कर लेते हैं, थोड़े छोटे ग्रुप्स में भी उसको कुछ एस्पेक्ट्स को हम स्टडी कर लेते हैं।
तो ये थे इसके गोल्स एक्सप्लोरेटरी रिसर्च के। उसके बाद डिस्क्रिप्टिव रिसर्च आती है जिसको एक्सप्लेन किया गया था पहले। अब इसके गोल्स देखते हैं हम। अब इसके गोल्स में आता है number one, describe the situation in terms of its characteristics, provide an accurate profile of a group. इसमें हम सिचुएशन के जो है करेक्टरिस्टिक्स उनको देखते हैं और उसके बाद जो प्रोफाइल बनाया जाता है ग्रुप का, एक्यूरेट प्रोफाइल। इसका एक गोल ये है कि गिव्स वर्बल और numerical picture of the situation, ये भी हमें पता चल जाती है। एक वर्बल या न्यूमेरिकल सिचुएशन की जो पिक्चर होती है ना, वो भी हमें शो हो जाती है। उसके बाद ये प्रेजेंट करता है बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन भी थोड़ी हमें इससे पता चल जाती है कि इस सिचुएशन का, इस प्रॉब्लम का बैकग्राउंड क्या है। उसके बाद create a set of categories और क्लासीफाई द इंफॉर्मेशन. फिर जो हमारे पास इंफॉर्मेशन आती है उसकी क्लासिफिकेशन भी इसका मेन गोल है। नंबर फाइव पे देखें, clarify sequence set of stages and, मतलब इसने सीक्वेंस को भी क्लेरिफाई करना होता है। सेट ऑफ स्टेजेस, हमने कौन सी इंफॉर्मेशन किस स्टेज पे जो कलेक्ट की है उस सबको क्लेरिफाई करता है। नंबर सिक्स इसका गोल है focus on who, what, when, where and how but not why. हमने वाई के अलावा मतलब किन को यूज़ किया, क्यों यूज़ किया गया, कहाँ, कब, कैसे वेरिएबल्स को यूज़ किया गया, तो ये सब चीज़ें जो हैं इन ये इसका मेन गोल होता है। The a great deal of social research is descriptive. Descriptive researchers use most data gathering techniques, surveys, field research and content analysis. इन सब चीज़ों को यूज़ करके मोस्टली जो है वो डाटा को इकट्ठा करते हैं। उसके बाद cross sectional studies and longitudinal studies, इनको भी पहले एक्सप्लेन कर दिया गया है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिटेल में लिखा गया है, जबकि इसको थोड़ा शॉर्ट करके इजी वर्ड्स में लिखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है rights of participants in study, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what is research. इसमें हमने डेफिनेशन देनी है रिसर्च की। Research is the process of finding of solution to a problem. हमने किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन फाइंड आउट करना होता है after through study and analysis of the situation, situational factors. हमने फैक्टर्स को स्टडी करके तो एक सोल्यूशन फाइंड आउट करना होता है। It is gathering information needed to answer a question and thereby help in solving a problem. यानी ये हमें जो किसी भी क्वेश्चन को आंसर करने के लिए, हमें सॉल्व करने के लिए किसी भी प्रॉब्लम को हेल्प आउट कर रही होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what are characteristics of a scientific method. Actually scientific method पे ही चल के हम uh, कोई स्टडी कंडक्ट करते हैं या रिसर्च कंडक्ट करते हैं, तो इसके क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं, एक साइंटिफिक मेथड कैसा होता है। सबसे पहले तो ये एम्पिरिकल होता है। एम्पिरिकल का मतलब एक्सपेरिमेंटल होता है, इस पर एक्सपेरिमेंट्स किए जा सकते हैं। नंबर टू वेरीफाइएबल होता है, मतलब इसको वेरीफाई भी किया जा सकता है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको हम वेरीफाई ही ना कर पाएँ। नंबर थ्री पे देखें कम्युलेटिव होता है। कम्युलेटिव का मतलब होता है ऐसा जिसमें नॉलेज रुक नहीं जाता बल्कि वो ग्रोइंग हो, उसके बाद भी उस पर काम किया जा सके और ग्रोइंग नॉलेज होता है। उसके बाद आ जाता है डिटर्मिनिस्टिक मतलब इसका ये मतलब है कि एक्सेप्टेबल हो, जो नॉलेज हमने गेन किया है साइंटिफिक मेथड को यूज़ करते हुए वो एक्सेप्टेबल हो। एथिकल एंड आइडियोलॉजिकल न्यूट्रलिटी हो मतलब एथिकली ये किसी के आइडियोलॉजी को हर्ट ना कर रहा हो, न्यूट्रल हो। नंबर सिक्स स्टैटिस्टिकल जनरलाइजेशन हो मतलब इसके जो स्टैटिक्स आते हैं वो जनरल हों, वो उनको हर कोई अपनी स्टडीज़ में यूज़ कर सकता हो या स्पेसिफिक किसी एक ही प्रॉब्लम के लिए ना हो वो स्टैटिक्स। उसके बाद आ जाता है रैशनलिज्म मतलब ये रियल होना चाहिए। उसके बाद आ जाता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से पहले एक क्वेश्चन है, what is historiography. Historiography is the method of doing historical research और of gathering and analysing historical evidence. इसमें फिर हम किसी ऐसे फिनोमेना को स्टडी करते हैं जो पास्ट में हो चुका होता है, हिस्ट्री से रिलेटेड होता है, तो इसको हिस्टोरियो हिस्टोरियोग्राफी बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है difference between survey interview and field search research interview. Survey interview क्या चीज़ है? It has a clear beginning and end. ये क्वेश्चन और होता है, एक सर्वे होता है, the same standard questions are asked in the same sequence. इसमें लोगों से क्वेश्चंस किए जाते हैं, लेकिन एक जो स्टैंडर्ड होता है क्वेश्चंस का वो भी सेम रखा जाता है और एक उसका सीक्वेंस भी सेम रखा जाता है। ये सर्वे होता है। इंटरव्यूअर जो होता है वो appears neutral at all the time. जो इंटरव्यू कर रहा है वो न्यूट्रल रहेगा, उसका कोई भी इफेक्ट नहीं होगा उनके लोगों के आंसर्स पे। उसके बाद आ जाता है फील्ड इंटरव्यू। ये किसको बोलते हैं? The beginning and end are not clear. इसमें होता ये है कि आपने क्वेश्चनिंग स्टार्ट की है तो ज़रूरी नहीं है कि आप किसी स्पेसिफिक पॉइंट पे उसको ख़त्म कर दें, मे बी उन क्वेश्चन से मज़ीद क्वेश्चंस निकलते जाएँ और आप इन्फॉर्मेशन लेते जाएँ, इकट्ठी करते जाएँ। ये होता है field interview. Questions and order are tailored to specific people and situations, यानी ये चेंज हो सकते हैं। हो सकता है किसी और सिचुएशन में आप और तरह के क्वेश्चंस करें, लेकिन आप किसी और सिचुएशन में दूसरे लोगों से क्वेश्चंस चेंज कर दें या क्वेश्चंस की तादाद भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यह होता है फील्ड इंटरव्यू। ये डिपेंड करता है कि हमने जो नॉलेज लेना है वो हमें मे बी के दो या तीन क्वेश्चंस के बाद ही हमें वो इन्फॉर्मेशन मिल जाए, या हो सकता है किसी सिचुएशन में हमें ज़्यादा क्वेश्चंस भी करने पड़ें। Interviewer shows interest in responses, encourages elaboration, यानी वो uh, जिनसे क्वेश्चंस कर रहा है वहाँ पे इंटरेस्ट शो करता है, अपना रिस्पॉन्स देता है और उसके अलावा एलेबोरेशन को इनकरेज भी करता है कि वो uh, जो क्वेश्चंस के आंसर्स को एलेबोरेट करें। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है question two types of grounded theory study. ये असल में एग्जांपल्स यहाँ पे दी गई हैं कि ग्राउंडेड थ्योरी स्टडी की कोई इसी दो एग्जांपल्स हैं, तो ये दो पॉपुलर अप्रोचेस यूज़ की थी, दो रिसर्चर्स थे, एक स्ट्रास एंड कॉर्बिन ने nineteen to and nineteen ninety eight में की थी और उसके अलावा एक अप्रोच जो कारमास ने two thousand five and two thousand six में आ, की थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है enlist parts of main body of report.
तो मेन बॉडी में क्या क्या चीज़ें होती हैं, जब हम एक रिसर्च के बाद एक रिपोर्ट तैयार करते हैं तो उसमें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। उसमें सबसे पहले इंट्रोडक्शन होता है, फिर उसके बाद मेथडोलॉजी होती है, जिस मेथड को हमने अडॉप्ट किया वो, उसके बाद फिर हम रिजल्ट्स दिखाते हैं, नेक्स्ट फिर कंक्लूजन एंड रिकमेंडेशंस भी आती हैं और फिर लास्ट में हम रेफरेंस भी देते हैं कि हमने इंफॉर्मेशन कहाँ कहाँ से ली। उस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है difference between ethnography and phenomenology. तो एथनोग्राफी क्या है? ये actually study the people in their own environment. Ethnography में uh, जो रिसर्चर होता है वो लोगों को उनके अपने ही एनवायरनमेंट में स्टडी कर रहा होता है। Ethnography is qualitative design in which the researcher describes and uh, interprets the shared and learned patterns of values, behaviors, beliefs and languages of a culture sharing group. यानी उन ग्रुप्स के बिहेवियर्स और uh, उनके वैल्यूज़ को उन्हीं के इन्वायरमेंट में रह के स्टडी करता है। और जो होता है phenomenological study describes the meaning of several individuals and their experience of a concept और अ फिनोमिना। इसमें फिर वो स्टडी की जाती है कि एक ही कॉन्सेप्ट या फिनोमिना को लेके डिफरेंट जो इंडिविजुअल्स uh, हैं उनके क्या बिलीफ्स हैं, उनके क्या बिहेवियर्स हैं, ये कहलाती है phenomenological study. Question number thirty है difference between realistic and critical ethnography. तो जो realistic ethnography is a traditional approach used by culture anthropologist. It reflects a particular stance taken by a researcher towards the individuals being studied. इसमें थोड़ा बहुत जो स्टांस का मतलब होता है मौक़िफ़, ये जो रिसर्चर होता है उसका अपना मौक़िफ़ भी उसमें होता है कि उसने कुछ ख़ास इंडिविजुअल्स को ही क्यों सिलेक्ट किया और उनको स्टडी करने के बाद उनके जो आंसर्स हैं या उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं उस पर थोड़ा बहुत असर जो है वो इसका होता है, रिसर्चर का अपना मौक़िफ़ भी उस पर होता है। जबकि जो क्रिटिकल एथनोग्राफी है इसमें authors advocate for the emancipation of groups, उसमें ग्रुप्स की आज़ादी को भी सामने रखा जाता है और मार्जिनलाइज्ड इन द सोसाइटी यानी कुछ स्पेशल ग्रुप्स लिए जाते हैं और जो सोसाइटी में फिर उनको मतलब कम्प्लीटली किसी भी फिनोमेना से रिलेटेड अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करने की आज़ादी होती है। उसके बाद नेक्स्ट सारे क्वेश्चंस जो हैं thirty one, thirty two, thirty three ये रिपीटेड हैं, इनमें थोड़ी एक्स्ट्रा डिटेल ऐड की गई है। और क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर जो है लास्ट क्वेश्चन, उसमें भी राइट्स हैं पार्टिसिपेंट्स के स्टडी में, जिसमें यहाँ पे डिफरेंट वर्डिंग से ये क्वेश्चन ऐड किया गया है, जबकि ये पहले हम कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स ये थे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मिड टर्म के लिए। आई होप आप लोगों को हेल्प मिलेगी इससे और मैंने कोशिश की है कि मैं इसको थोड़ा इजी वर्ड्स में और कम टाइम में इसको एक्सप्लेन कर कर सकूँ। Thank you so much.